जे माता दी आज एका दसी पर आई ये सुनते हैं तुलसी मा और भगवान विशुडू की यह कहानी सावडी मुनी की पुत्री तुलसी अपूर्व सुन्दरी थी उनकी इच्छा थी की उनका विवा भगवान नारायर की साथ हो इसके लिए उन्होंने नारायर परवत की घाटी में इस्थित बदरीवन में घोर तपस्या की दिर्ग काल तक तपस्या की उपरान ब्रह्माजी ने प्रशन होकर दर्सन दिया और वर्मांगने को कहा तुलसी ने कहा स्रिष्ट करता ब्रह्मधेव आप अंतर्यामी हैं सबकी मन की बात जानते हैं फिर भी मैं अपनी इच्छा बताती हूँ मैं चाहती हूँ कि भगवान स्री नारायर मुझे पती रूप में मिलें ब्रह्मा ने कहा तुम्हारा अभिष्ट तुम्हें अवश्य मिलेगा अपने पुर्वजन में किसी अपराध के कारण तुम्हें स्राप मिला है इस प्रकार भगवान स्री नारायर के एक पारसत की भी दानव कुल में जन्म लेने का स्राप मिला है दानव कुल में जन्म लेने के बाद भी उसमें नारायर का अंस विधमान रहेगा इसलिए इस जन्म में पुर्व जन्म के पाप के समन के लिए संपूर नारायर तो नहीं नारायर के अंस से युक्त दानव कुल जन्म में उस स्राप ग्रस्त पारसत से तुम्हारा विवा होगा स्राप मुक्त होने पर भग्वान स्री नारायर सदा सरवदा के लिए तुम्हारे पती हो जाएंगे तुलसी ने ब्रह्मा के इस्वर को श्विकार किया क्योंकि मानव कुल में जन्म लेने के कारण उसी माया भी भोग तो भोग ना ही था तुलसी बद्रिबन में ही रहने लगी नारायर का वह पारसत दानो कुल में संख चूड के नाम से पैदा हुआ था कुछ दिनों के बाद वह भ्रमर करता हुआ बद्रिबन में आया यहां तुलसी को देखते ही वह उस पर मुग्द हो गया तुलसी के सामने उसने अपने साथ विवाह का प्रस्ताव रखा इतने में ही वहां ब्रम्हा जी आ गए और तुलसी से कहा तुलसी संख चूड को देखो कैसा दिवोपम इसका शुरूप है दानो कुल में जन्म लेने के बाद भी लगता है जैसे इसके सरीर में नारायर का वाशो तुम प्रस्ताव को शहर्ष स्विकार कर लो तुलसी को भी लगा कि उसकी तपस्या पूर हुई उसे इच्छित फल मिला है संख चूड के साथ उसका गंधर्व विबा हो गया और वह संख चूड के साथ उसके महल में पत्नी बन कर आ गए संख चूड ने अपनी परमसुंदरी सती साधवी पत्नी तुलसी की साथ बहुत दिनों तक राज्य किया उसने अपने राज्य का इतना विस्तार किया कि देव लोग तक उसकी अधिकार में आ गए स्वर्ग का शुक भोगने वाले देवताओं की दसा भिखारियों जैसी हो गए संख चूड किसी को कष्ट नहीं देता था पर अधिकार और राज्य छिन जाने से सारे देवता मिलकर ब्रम्हा विश्डू और सिव की सभा में गए तथा अपनी विपत्ती सुनाई ब्रम्हा जी ने कहा तुलसी परमसाध्वी है उसका विवा संख चूड से मैंने ही कराया था संख चूड को तब तक नहीं हटाया या मारा जा सकता है जब तक तुलसी को न छला जाए विश्डू ने कहा संख चूड पुरुजन में मेरा पारसत था स्राप के कारण उसे दैत्यकुल में जन्म लेना पड़ा इस जन्में भी मेरा अंस उसमें व्याप्त है साथी तुलसी के पती व्रद्धर्म से वह अजेय है फिर देवताओं की सहमती से भगवान सीवने संख चूड के पास संदेश भेजा की या तो वह देवताओं का राज्यलवता दे या फिर उनसे युद्ध करे संख चूड संकर के पास पहुचा उसने कहा देवाधिदेव आपके लिए देवताओं का पचलेना उचित नहीं है राज्य बढ़ाना हर राजा का करतब्य है मैं किसी को दुखी नहीं कर रहा हूँ देवताओं से कहिए वी मेरी प्रजा होकर रहें मैंने आपका भी कोई अपकार नहीं किया है हमारा आपका युद्ध सोभा नहीं देता अगर आप हार गए तो बड़ी लज्जा की बात होगी मैं हार गया तो आपकी किर्ती बहुत अधिक नहीं बढ़ेगी भगवान संकर हसे वी तो सब रहस्य समझते थे तुलसी और संक्चूर के पुर्वजन के स्राप की यओधी लगभग पूरी हो चुकी थी बोले इसमें किर्ती और लज्जा की बात नहीं तुम दियों का राज्य लवटा कर उन्हें उनके पत्प प्रतिष्ठित होने दो युध से बचने का यही एक उपाय है संक्चूर ने कहा मैंने युध के बल से देवलोक जीता है कोई उसे युध के द्वारा ही वापस ले सकता है यह मेरा अंतिम उत्तर है मैं जा रहा हूँ ऐसा कहकर संक्चूर चला गया उसने अपनी पत्नी तुलसी को सारी बात बताई और कहा कर्मभो सब काल सुत्र में बधा है जीवन में हर्स, शोब, भै, सुखदुक, मंगल, अमंगल, काल की अधिन है हम तो केवल निमित है संभव है भगवान सीव देवों का पचले कर मुझसे युद्ध करे तुम चिंता मत करना, तुम्हारा सतीते मेरी रच्छा करेगा दूसरे दिन भगवान संकर के नित्रित्व में देवताओं ने युद्ध छेड दिया संक्चूर ने भीशर बारों की वर्सा कर उनका बेदरों का उनके प्रहार से देवतार डगमगाने लगे उसने दानमी सक्ती का प्रयोग कर माया भी युद्ध आरंभ किया युद्ध स्थल पर वह किसी को दिखाई नहीं देता था पर उसके अस्त्र सस्त्र प्रहार कर देवों को घायल कर रहे थे देवगर अपने अस्त्र चलाएं तो किस पर चलाएं क्योंकि कोई सत्रू सामने था ही नहीं कई दिनों तक इस तरह भयंकर युद्ध चला संखचूर पराजित नहीं हुआ तब सीव ने विश्रू सी कहा विश्रू कुछ उपाय करो अन्य था मेरा तो सारा यस मिट्टी में मिल जाएगा विश्रू ने सोचा बल सी तो संखचूर को हटाया नहीं जा सकता इसलिए छल का सहारा लेना होगा उन्होंने तुरन अपना सरू संखचूर जैसा बनाया और अस्त्रसस्त्र से सज्जीत हो तुलसी के पास आए बोले प्रिये मैं युद्ध जीत गया सारे देवता भागवान संकर समी थार गय इस खुसी में आओ मैं तुहें अंग से लगा लूँ पती को प्रत्यच खड़ा दे तथा विजय का समाचार सुन वह दवरकर माया भी संक चूर के गले से लिपट गए इस प्रकार पती पतने दोनोंने आलिंगन हो खुब खुशी मनाई पर पर पुरुस के साथ इस प्रकार के विवहार से उसका सतीते नश्ट हो गया उसका सतीते जो संक चूर की कवच के रूप में रच्छा कर रहा था वह कवच नश्ट हो गया संक चूर सकती हीन हो गया यह जानते ही भगवान संकर ने अपने त्रिसूल से प्रहार किया त्रिसूल के लगते ही संखचूर जलकर भश्म हो गया संखचूर के मरने को जानकर विश्डू अपने असली स्वरूप में आ गय सामने अपने पती संखचूर के अस्थान पर भगवान विश्डू को खड़ा देखकर तुलसी बहुत बिश्मित हुई उसको पता लग गया की श्वैम नारायर ने उसके साथ छलकिया है क्रोध में आकर उसने स्राप दिया एक सती इस्त्री का सतित्व भंकरने के अपराध में तुम फिर्वेहिन पत्थर हो जाओ विश्डू ने तुलसी के स्राप को सिरोधार यकर कहा देवी तुम्हारे तथा संख चूड की कल्यार के लिए मुझे ऐसा करना पड़ा तुम दोनों को स्राप मुक्त करना था तब भी अब सरीर त्याग कर तुलसी विर्वा के रूप में जन्म लो और मेरी पूजा तुलसी दल से होगी मैं साली ग्राम पत्थर बनूंगा मेरे सीसपर तुम आदर से विराजमान हो जाओगी तुम्हारे पती की हड्यों के चूड से संख की उत्पत्ती होगी उस संख ध्वनी से देवताओं तथा मेरी पूजा अराधना होगी जहां संख ध्वनी होगी वहां मंगल मैं मैं विराजमान रहूंगा तुमने पूरो जन्में बद्रिबन में मुझे पाने के लिए बड़ी तपस्या की थी अब अगले जन्में मैं नारायर प्रस्तर के रूप में बद्रिनाथबन में अस्थापित होँगा और मेरी पूजा अर्चना फल फूर से न होकर तुम्हारे तुलसी दल से होगी मेरे सीज पर बिराजमान होकर तुम मुझे सी भी उचा पर प्राप्त करोगी